अब चलिए रुक करते हैं एक बड़ी खबर का। अदानी पोर्ट फोकस में है और अदानी पोर्ट पर Goldman Sachs की रिपोर्ट आई है। Goldman Sachs ने लक्ष्य को 820 से बढ़ाकर 855 का कर दिया है और रिपोर्ट में शेयर से अच्छे प्रदर्शन का अनुमान भी लगाया गया है। कुछ बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस रिपोर्ट में अगर बताएं तो एफ वाई ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स के बीच एबिटा और ईपीएस अनुमान तीन से चार परसेंट बढ़ा दिया है और लक्ष्य में भी बढ़ोतरी हुई है। और इनका कहना है कि लॉजिस्टिक बिजनेस में मजबूत ग्रोथ जारी है। एफ वाई ट्वेंटी फोर का Volume Guidance कम करने की आ, कम करके आंका है और एफ वाई ट्वेंटी फोर का Volume Guidance थर्टी सेवन से थर्टी नाइन करोड़ टन होने की उम्मीद बताई जा रही है। मध्यम से लंबी अवधि में मार्केट शेयर में भी बढ़त की उम्मीद है इस रिपोर्ट में। तो काफ़ी पॉजिटिव रिपोर्ट आई है अदानी पोर्ट पर। आ, स्टॉक में हम देख रहे हैं इस वक्त सपाट कारोबार हो रहा है। एक बार राहुल से समझ लेते हैं। राहुल, आ, आ, ये पॉजिटिव रिपोर्ट है लेकिन मौजूदा स्तर पर अदानी पोर्ट कैसा नजर आ रहा है आपको?
अभी शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली यहाँ पे वीक हुआ है। ऑन the upside करीबन आठ सौ पच्चीस रुपए से जो गिरावट कंटिन्यूड होती हुई चल रही है वो आज भी 790 के लेवल्स पे मौजूदा दिख रही है। ऑल्दो इसी सेम लेवल पे 100 DEMA on daily charts placed है, तो मुझे लगता है कि इसको डेफिनेटली यहाँ पे सपोर्ट लेना चाहिए। तो सात सौ नब्बे रुपए पे अगर ये सपोर्ट लेके अगर आज हमें क्लोजिंग देता है ऑन the upside, तो डेफिनेटली आपको इस खबर के चलते इसमें एक बाउंस दिख सकता है जो स्टॉक को दोबारा से आठ सौ पंद्रह या आठ सौ पच्चीस के लेवल्स तक ले जाता हुआ आपको दिखेगा। तो मेरा मानना है कि जो रिस्क की ट्रेडर्स हैं वो यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं आज के स्तर, आज के सेशन में ही, और जिनको थोड़ा सा वेट एंड वॉच करने पे ट्रेड लेना है वो कल का सेशन और नोटिस करके कि ये स्टॉक इस न्यूज के चलते कैसा परफॉर्म कर रहा है तब अपना ट्रेड सिलेक्शन लें। बट रिस्की ट्रेडर्स डेफिनेटली यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। यहाँ पे स्टॉप लॉस उनको रखना होगा एट सेवन एटी फाइव का for the target levels of eight hundred and fifteen and eight twenty five in Adani ports.
कि सीडीएसएल के स्टॉक में भी काफ़ी अच्छी तेजी है, चार परसेंट की मजबूती आज इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। आगे हम आपको खबरें भी बताएंगे, लेकिन राहुल राहुल जी, एक करेक्शन के बाद हम देख रहे हैं कि यहाँ पर बाइंग नज़र आ रही है। हालांकि अगर लॉन्ग टर्म थोड़ा एक महीने या छः महीने का चार्ज देखेंगे तो पॉजिटिव रिटर्न में ही है स्टॉक, बीच में थोड़ा करेक्शन आया था, लेकिन आज ये जो तेज़ी नज़र आ रही है, आ, क्या करना चाहिए इसमें?
हमें इसमें करेक्शन देखने को मिला था, स्पेशली सीडीएसएल की बात करूंगा। पिछले छह सेशंस में डेफिनेटली यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग नजर आती हुई दिखी है। उसका रीजन है क्योंकि यहाँ पे एंड ऑफ अक्टूबर मंथ जहां पे स्टॉक करीबन तेरह सौ बीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था, वहां से बहुत ही शानदार चाल देखने को मिली है और जो इसका टॉप बना वो 1867 का बना। तो देखिए इतने लंबे जंप के बाद जब स्टॉक तेरह सौ के लेवल से साढ़े अठारह सौ के लेवल पे जाएगा तो वहां पे डेफिनेटली कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग आती हुई आपको नजर आएगी। आ, और ये आ, जो पिछले छह दिनों की जो हमें यहाँ पे कमजोरी देखने को मिली या आप कह सकते हैं जो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली वो आज थमती हुई नजर आ रही है, क्योंकि आज की जो कैंडल फॉर्म हुई है उसने पिछले तीन कैंडल्स को एनगल्फ किया है। और मेरा मानना है कि अगर हमें क्लोजिंग एटीन हंड्रेड अबव मिल जाती है तो वो एक डेफिनेटली एक पॉजिटिव साइन मिल जाएगा कि यहाँ से आपको फर्दर अपसाइड जर्नी कंटिन्यू होती हुई नजर आएगी सीडीएसएल के अंदर। तो मेरा मानना है कि जिनका भी नजरिया शॉर्ट टर्म का है या जो लोग पोर्टफोलियो में ऑलरेडी स्टॉक को होल्ड करे हुए हैं उनको अभी चिंता नहीं करनी चाहिए। मुझे लगता है कि आने वाले समय में सीडीएसएल और बीएसई जो दोनों ही स्टॉक्स हैं वो काफी अच्छा परफॉर्मेंस आपको करते हुए दिखेंगे। On the upside definitely CDSL में 1870 एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। जैसे ही ये पार होता है तो वहां से मुझे लगता है सीडीएसएल 2000 के तरफ बढ़ता हुआ आपको देखने को मिलेगा। बीएसई जो मैंने बोला वहां पे भी हमने देखा कि पिछले कुछ तीन चार सेशन में एक एक गिरावट देखने को मिली या एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली जो कि आज थमती हुई नजर आ रही है। अब देखना होगा कि इसकी फॉलो अप यानी कि कल का सेशन यहाँ पे कैसा निकलता है बीएसई के अंदर। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे भी आपको अच्छे मौके मिलेंगे to add and on the upside अगर हम बीएसई में देखते आ रहे हैं तो यहाँ पे 2450 के आसपास एक रेजिस्टेंस बना हुआ है। जब तक वो पार नहीं होगा मुझे लगता है कि आपको यहाँ पे हल्की कंसोलिडेशन देखने को मिल सकती है। बट अगर ओवरऑल सेटअप देखूं तो काफी पॉजिटिव नजर आता है दोनों ही बीएसई और सीडीएसएल दोनों के अंदर।
और साथ ही सीडीएसएल को।